हेलो दोस्तों, नमस्कार। Omy Tech चैनल के माध्यम से जितने भी EPS 95 pensioners हैं, आप सबका स्वागत है। आदरणीय EPS 95 pension भोगी साथियों, सरकार विगत कई वर्षों से EPS 95 pension निर्णय लेने पर विलंब पर विलंब करती जा रही है, साथ ही कोई निर्णय नहीं ले पा रही है। हम सभी लगभग सड़सठ लाख पेंशनधारी एवं हम सभी का पूरा परिवार सरकार के निर्णय का इंतजार कर रहे हैं। हम सब सभी को कब तक सरकार के निर्णय का इंतजार करना पड़ेगा, यह कोई निश्चित नहीं है। हम सभी को न्यूनतम pension एक हज़ार से अधिकतम pension तीन हज़ार pension का भुगतान किया जा रहा है। आप स्वयं सोचें, परिवार का गुजारा कैसे करते होंगे। हमारे कुछ साथी सबसे पिछड़ कर pension कब बढ़ेगी, इस आशा के साथ स्वर्गवासी होते जा रहे हैं। हम सरकार से पूछना चाहते हैं कि हमारी जीवन यापन लायक pension कब बढ़ेगी। अब समय आ गया है कि हम सभी पूरे देश को EPS 95 पेंशनधारी एक होकर सरकार से जवाब मांगे कि हमें जीवन जीने लायक pension की बढ़ोतरी कब करेंगे। हमें सरकार से जवाब मांगना होगा कि पहला नंबर में है, एक दिन के सांसद विधायक को आजीवन pension दी जा रही है। हमारी 30 वर्ष से 40 वर्ष की सेवा का यही प्रतिफल है। हमें सम्मानजनक जीवन जीने लायक pension क्यों नहीं दी जा रही है। दूसरा नंबर है, गरीब को बीपीएल योजना के तहत मुफ्त भोजन, मुफ्त बिजली, पानी, मकान आदि की सुविधा दी जा रही है, जो कि स्वागत योग्य है। लेकिन हम लोगों को 30-40 वर्ष से करने के बाद न्यूनतम pension रुपए एक हजार से अधिकतम pension तीन हजार का भुगतान किया जा रहा है। हमारी सम्मानजनक pension बढ़ाई जावे अथवा गरीबी रेखा के तहत मुफ्त भोजन, पानी, स्वास्थ्य सुविधा एवं बिजली, मुफ्त बिजली, मुफ्त मकान आदि की सुविधा दी जाए। साथियों, अब समय आ गया है कि राजनीतिक पार्टियों के झूठे प्रलोभन में नहीं आना है, सरकार से जवाब मांगना है, क्योंकि निकट भविष्य में लोकसभा एवं विधानसभा का चुनाव होना है। अभी नहीं तो कभी नहीं, हम सभी को एक होकर देश के एक बड़ा आंदोलन करना होगा। इसके लिए भी तैयार रहना। यह प्रमुख पेंशनर्स की मांगे थी जो मैंने भी आपको पोस्ट के माध्यम से दिखाया, पढ़ के सुनाया है। वो एक पेंशनर्स की मांगे हैं और पेंशनर्स को आए दिन जो समस्या आ रही है उससे उन्होंने सरकार को एक मैसेज दिया है, संदेश दिया है, उसे रूबरू कराया है। साथ ही साथ जितने भी EPS 95 pensioners है, आप सबके साथ में भी इस पोस्ट के माध्यम से बात किया है। तो इस पोस्ट को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा फैलाएं, सब लोगों तक पहुंचाएं। वो अरुण वर्मा जी हैं, अनिल वाजपेयी जी, अनिल कुमार व्यवहार, S C Tripathi, P C Jain, R K Khare, Mahesh Trivedi, Madhya Pradesh अर्ध शासकीय सेवानिवृत्त अधिकारी कर्मचारी संघ भोपाल। भोपाल से यह जो तो खबर को प्रकाशित किया गया है, वहां से इस पोस्ट को आगे भेजा गया है। तो ये इनका कहना है कि जितने भी EPS 95 pensioners हैं जिन्हें इस प्रकार के हक अधिकार नहीं मिल पा रहे हैं, वो बिल्कुल इनके साथ में जुड़ें और जो तो इनका सहयोग करें। तो दोस्तों आप लोगों को जितने भी EPS 95 pensioners हैं, आप लोगों को क्या लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। जो लोग इनका साथ देना चाहते हैं वो भी करें और जो लोग नहीं देना चाहते हैं वो भी करें। साथ ही साथ में वो भी कमेंट करें जिन्हें ये खबर झूठ लगती है और वो भी खबर कमेंट करें जिन्हें मेरा चैनल फेक लगता है। क्योंकि जब जब मैं आप लोगों का फेक चैनल या फेक न्यूज़ के बारे में सुनता हूँ तो मुझे एक अलग सा वो लगता है कि हाँ कहीं ना कहीं मुझसे गलती होगी होगी तभी तो आपने ऐसा लिखा। मैं कोई कसर नहीं छोड़ता हूँ कि आप लोग ये शब्द लिखें, फेक या गलत खबर या झूठा न्यूज़ ऐसा कुछ लिखे, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं मुझसे गलती हुई रहेगी होगी तभी आपने ऐसा लिखा। तो दोस्तों और आज का खबर यही था। अगर आपको खबर अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चलिए दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।